यूजुअली उसके तौर पे हमें ये कार्ड दिया जाता है कि सर ये कार्ड है और इस कार्ड से आप पता लगा सकते हैं क्योंकि इस पर आपका नाम लिखा है और यहाँ पर हमने ये मेंशन किया है कि ये 1.56 डीपी है। लेकिन दोस्तों बात तो ये है, ये तो मैंने हाथ से लिखा है, मुझे कैसे पता ये original है या duplicate है, क्योंकि ये चीज़ तो मैंने हाथ से लिखी हुई है। तो उसको हम कैसे पता लगाते हैं? क्योंकि इससे या इस कपड़े से ये प्रूफ नहीं हो जाता कि ये Zeiss लिखा हुआ है तो आपने Zeiss का वही लेंस लगाया है जो मैंने आपको प्राइस पे किया है। Hello friends, welcome back to my YouTube channel doctor spect. आज हम बात करेंगे दोस्तों carl Zeiss कंपनी के lenses के बारे में। बहुत सारे दोस्तों के मेरे पास क्वेश्चंस आए हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स के मेरे पास ये क्वेश्चंस आए हैं कि carl Zeiss कंपनी में हमें कैसे पता लगेगा ये लेंस ऑथेंटिक है या इस पर किस तरह की markings आती हैं ताकि हमें पता लग सके कि ये कौन सा लेंस है। क्योंकि अगर मैं नॉर्मली बात करता हूँ तो लगभग ये दो हज़ार रुपये से शुरू हो जाते हैं। कई सारे लोग ये बोलते हैं कि सर इस पर तो कोई मार्क ही नहीं दिखाई दे रहा है। फ़र्क है, carl Zeiss के lenses पे watermark आता है, fogmark नहीं आता है। fogmark जब आप फॉग करते हो, जैसे कि मैंने क्रिजाल की वीडियो में दिखाया है, जब आप फॉग करेंगे तब उस पर मार्क बना हुआ आएगा, बट Zeiss में ऐसा कुछ नहीं होता, इसमें watermark आते हैं। watermark आप फॉग करेंगे तो नहीं दिखाई देगा, आपको किसी बैकग्राउंड के अगेंस्ट में या लाइट के अगेंस्ट में देखना पड़ेगा, तभी आप उसको देख सकते हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह का मार्क Zeiss में आता है। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, please do subscribe my channel, because आप बहुत सारी वीडियो मिस कर जाते हैं जब आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कि अगली वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप अपने चश्मे को कैसे टाइट कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मैंने देखा है बहुत सारे दोस्त मेरे आते हैं, कहते हैं सर हम तो बाहर थे और हमारा चश्मा बहुत परेशान हो गया, गिर गया, टूट गया, ये हो गया, ढीला हो गया था, हम टाइट नहीं करा पाए। पहले तो आप अपने नियर बाई ऑप्टिशियन पे जाकर ही उसे टाइट कराएं, बट फिर भी इमरजेंसी के रूप में मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा कि आप उसे घर पे या बहुत इमरजेंसी है तो कैसे उसको टाइट कर सकते हैं, या स्क्रू वगैरह निकल गया है तो कैसे आप मैनेज कर सकते हो, या हल्का बहुत टूट गया है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, या टाइमिंग आप उससे काम चला सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये अगली वीडियो आपके पास आने वाली है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। आइए अपने टॉपिक पे दोबारा से आते हैं, carl Zeiss lenses, इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों carl Zeiss बहुत पुरानी कंपनी है और ये germany की ब्रांड है, तो जर्मन टेक्नोलॉजी पे हम सबको बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट है और lenses के मामले में वैसा ही है। carl Zeiss एक बहुत अच्छी कंपनी है। अगर मैं बात करूँ one of the best brand जो भी इंडिया में या इंटरनेशनल मार्केट में अवेलेबल हैं, उनमें से एक carl Zeiss भी है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है carl Zeiss के बारे में कि carl Zeiss के जो lenses होते हैं, आपने देखा होगा बहुत हाई एंड कैमरेज या बहुत हाई एंड मोबाइल्स होते हैं, स्पेशली उन पर लिखा जाता है lenses by Carl Zeiss, lenses by Zeiss, ये उन पर नोट किया जाता है। एक बहुत ही वंडरफुल बात यह है कि बहुत सारी सर्जरीज़ यानी कि बहुत सारे जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनमें भी carl Zeiss के lenses यूज़ किए जाते हैं। तो आप समझ सकते हो कि lenses की क्वालिटी कितनी अच्छी होगी और किस लेवल पर हैं वो ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो जैसे कि germany अपनी टेक्नोलॉजी के बारे में जानी जाती है, ऐसे ही वो अपने lenses के बारे में भी जाने जाते हैं। आज मैं आपको विस्तार में बताऊंगा कि carl Zeiss के lenses आप कैसे पता लगाएंगे ये ऑथेंटिक है, असली है, इसमें कोई डुप्लीकेसी तो नहीं है, या जो लेंस मुझे बोला गया था वही मुझे दिया गया है। ऐसा तो नहीं है कि बताया मुझे कुछ और, दिया मुझे कुछ और गया है, जो कि यूजुअली आजकल बहुत हो रहा है। और दोस्तों हमारी लड़ाई तो इसी के लिए है, हम बातें इसीलिए करते हैं कि आपको कैसे पता लगे कि आपने जिस लेंस का प्राइस पे किया है वही लेंस आपको दिया गया है। तो आइए इसके बारे में जानते हैं आज।
तो देखिए दोस्तों, मेरे पास कुछ यहाँ पर ऑब्जेक्ट हैं। सबसे पहले तो एक रिटेल प्राइस लिस्ट है ये। ये Zeiss की किट है मेरे पास। ये देखिए Zeiss का वारंटी कार्ड जिसके अंदर रख के आता है वो है। और एक chashma भी मैंने रखा हुआ है। ये spects एक बच्चे का spects है जिसमें हमने carl zeiss के लेंस लगाए हैं। तो बेसिकली ये दिखाने के लिए कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमने कौन से lenses दिखाए हैं, उसके लिए मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। अगर आप यहाँ देखेंगे ऊपर की तरफ तो यहाँ पर आपको एक Zeiss का पुराना कैटलॉग है वो रखा हुआ है। प्लस यहाँ पर कुछ रैपर्स भी रखे हैं मैंने। इन रैपर्स पे क्या लिखा हुआ है वो भी मैं आपको अभी समझाऊंगा सारा कुछ। सबसे पहले हम बात करते हैं, हमने एक दुकान पे गए, एक चश्मे का ऑर्डर किया, उसने हमें ये spects बना के दिया। हमें उन्होंने दिखाया कि सर ये देखिए मैंने spects तैयार कर दिया है और अब आप ये देखें, ये carl zeiss का इस पर कपड़ा लगा हुआ है। This is cleaning cloth of Carl Zeiss. ये देखिए ये क्लॉथ आता है carl zeiss की तरफ से, प्लस ये लेंस हो गए। अब आप इस लेंस को देखिए अच्छी तरह से, आप अगर इस पर देखेंगे तो ब्लू कलर की कोटिंग आपको एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग दिखाई देगी। This is Carl Zeiss lens. सबसे पहले बात आती है authenticity की, हमें कैसे पता लगेगा कि ये लेंस carl zeiss का है या कैसा है। तो हमें ये चीज़ें दी जाती हैं यूजुअली, ये क्लॉथ मिलता है हमें, उसके अलावा हमें क्या दिया जाता है, ये कार्ड दिया जाता है। तो अगर आप देखेंगे ध्यान से इस कार्ड पे तो Zeiss lens with UV protection technology और सर्टिफिकेशन ऑफ authenticity लिखा हुआ है। अगर आप पीछे जाते हैं इस कार्ड पे तो आप पाएंगे कि यहाँ पर कस्टमर का नाम आप मेंशन कर सकते हो, यहाँ पर आप उनकी पावर लिखेंगे, क्या प्रोडक्ट आपने दिया है वो लिखेंगे। ये सब कुछ हाथ से ही लिखा जाएगा, कोई भी चीज़ आपको प्रिंटेड नहीं आती, कंपनी की तरफ से प्रिंटेड नहीं आएगा, चाहे वो कोई सा भी लेंस हो, चाहे वो 2000 वाला लेंस हो, चाहे वो 2200 वाला लेंस हो, चाहे वो 4000 वाला लेंस हो, आपको सिंगल विजन स्टॉक lenses यानी कि जो पावर स्टॉक में होती है उन पावर्स के साथ यही authenticity कार्ड आता है और प्रिंटेड नहीं आता, वो आपको हाथ से मेंशन करके देना होता है। अब आप यहाँ देखेंगे, यहाँ मैंने लिखा है D V P one point five six. मुझे कैसे पता लगेगा कि ये मेरा product D V P one point five six है या नहीं है? कारण मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइस लिस्ट की। आइए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा Zeiss का लेंस टू थाउजेंड रुपीज़ से शुरू हो गया। लोटूटेक यूवी, ये बिल्कुल नॉर्मल एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग के साथ है। ड्यूरा विजन क्रोम यूवी बाईस सौ रुपये का है। ये मैं बात कर रहा हूँ केवल one point five index, one point five index मतलब basic index, basic lens starting जो होता है प्लास्टिक lenses का वो है ये। अगर मैं यही same coating Duravision blue product पे जाता हूँ तो इक्कीस सौ पचास की है और ड्यूरा विजन ड्राइव सेफ पे जाता हूँ तो लगभग थर्टी थ्री हंड्रेड की है, बट ये वन पॉइंट फाइव में है। अब यही अगर मैं वन पॉइंट फाइव सिक्स में जाता हूँ तो फोर्टी थ्री हंड्रेड की है। या किसी ने बोला कि मुझे फोर्टी थ्री हंड्रेड वाला लेंस चाहिए, बट आपको कैसे पता आपको वन पॉइंट फाइव सिक्स मिला है? तो आज बेसिक टॉपिक हम इसी के बारे में बात करेंगे कि हमें कैसे पता कि हमने वन पॉइंट सिक्स का प्राइस पे किया है फिफ्टी वन हंड्रेड, तो हमें वन पॉइंट सिक्स ही दिया गया है, ऐसा तो नहीं है वन पॉइंट फाइव सिक्स लगा दिया गया हमें, जो कि यूजुअली जब हम बहुत ज़्यादा डिस्काउंट लेते हैं तो ये चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि कोटिंग्स में डिफरेंस क्या-क्या होते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं आगे।
यूजुअली उसके तौर पे हमें ये कार्ड दिया जाता है कि सर ये कार्ड है और इस कार्ड से आप पता लगा सकते हैं क्योंकि इस पर आपका नाम लिखा है और यहाँ पर हमने ये मेंशन किया है कि ये 1.56 डीपी है। लेकिन दोस्तों बात तो ये है, ये तो मैंने हाथ से लिखा है। तो देखिए दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया कि ये चश्मा मैंने बनवाया, अब इस चश्मे में जो कोटिंग मुझे दिख रही है वो ब्लू कलर की एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग दिख रही है। आप जो कलर देख पा रहे हैं ब्लू कलर है। यहाँ आप देखिए मेरे पास बहुत सारे lenses हैं जिसमें Duravision platinum, Duravision chrome, Duravision blue protect, drive safe और ड्यूराविजन प्लैटिनम यूवी, ये ड्राइव सेफ यूवी, ये मेरे पास बहुत सारे lenses हैं। और अगर मैं इस कोटिंग को इनसे मैच कर रहा हूँ तो आप देखेंगे ऑलमोस्ट सब में सेम आपको ब्लू या ग्रीन, हल्की सी ग्रीनिश कलर की कोटिंग सारे lenses में आपको दिख रही है। ये कोटिंग्स पे अगर ध्यान देंगे आप तो सारे में ही आपको ब्लू कलर की कोटिंग, इसमें हल्की सी ग्रीन है, बाकी सब में ब्लू कलर की कोटिंग दिख रही है। और मेरे लेंस में भी मुझे ये ब्लू कलर की कोटिंग दिख रही है। आप देखिए anti reflection coating blue colour की है। मुझे कैसे पता लगेगा कि मैंने कौन सा लेंस का पे किया? मैंने पे किया है ब्लू प्रोटेक्ट का, मुझे क्या मिला है? क्योंकि ब्लू प्रोटेक्ट थोड़ा सा कॉस्टली लेंस है जो ये मैंने इसमें डलवाया है, और जो ड्यूराविजन प्लेटिनम और ड्यूराविजन क्रोम ये थोड़े से रीजनेबल प्राइस के lenses हैं। तो हमें कैसे प्रूफ होगा कि ये क्या लेंस है? तो उसके तौर पे हमें क्या दिया जाता है, क्योंकि इससे या इस कपड़े से ये प्रूफ नहीं हो जाता कि ये Zeiss लिखा हुआ है तो आपने Zeiss का वही लेंस लगाया है जो मैंने आपको प्राइस पे किया है। उसके लिए बेस्ट वे क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, हम बात करते हैं रैपर्स की। अगर आप ये देखेंगे carl zeiss का रैपर है, ये लेंस मैंने 1.56 इंडेक्स का पे किया है जो 1.5 इंडेक्स से कॉस्टली है, तो मुझे 1.56 इंडेक्स मिलना चाहिए। मुझे कैसे पता लगेगा ये 1.56 इंडेक्स है? तो ये देखिए यहाँ पर लिखा है 1.56 इंडेक्स। अगर यही मैं 1.6 इंडेक्स में करता तो यहाँ पर क्या लिखा होता, 1.6 इंडेक्स, जैसे कि इस रैपर में है। ये देखें आप, ये देखिए इस पर लिखा है 1.6 इंडेक्स, यानी कि इससे ये प्रूफ हो गया कि मैंने 1.56 इंडेक्स का पे किया है तो मुझे 1.56 इंडेक्स मिला है। अब मुझे पता कैसे लगेगा कि जो पांच प्रोडक्ट हैं इनमें से मेरा लेंस कौन सा है? तो आप अगर ध्यान से देखेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ड्यूराविजन प्लैटिनम यूवी। अगर यही लेंस आपका ड्यूराविजन ब्लू प्रोटेक्ट होता तो यहाँ पर लिखा आता ड्यूराविजन ब्लू प्रोटेक्ट। अगर यही लेंस आपका ड्यूराविजन क्रोम होता तो यहाँ पर लिखा आता ड्यूराविजन क्रोम। दूसरी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, यहाँ पर आपकी पावर मेंशन होगी। जो भी आपकी आई की पावर है वो यहाँ पर मेंशन होगी इस जगह पर। तो आपको तीन चीज़ें देखनी है। नंबर वन, आपने जो इंडेक्स लिया है 1.56, 1.5 या 1.6, वो यहाँ पे मेंशन होना चाहिए। नंबर टू, आपकी पावर यहाँ पर मेंशन होनी चाहिए। नंबर थ्री, आपका प्रोडक्ट का नाम यहाँ पर मेंशन होना चाहिए जो भी आपने लिया है। ये देखिए ड्यूराविजन प्लैटिनम यूवी। तो जो भी प्रोडक्ट आप परचेज चूज़ करेंगे या जिस प्रोडक्ट का भी आपने प्राइस पे किया है वो यहाँ पर मेंशन होना चाहिए। दोस्तों यही एक authenticity है जिससे प्रूफ होता है आपने जिस लेंस का प्राइस पे किया है वही आपको मिला है। ऐसा तो नहीं है आपको दिया 1.56 गया है और आपने प्राइस 1.6 का पे कर दिया। आपको कैसे पता? क्योंकि इसमें लेंस के अंदर कहीं भी ये लिखा हुआ नहीं आता कि आपने क्या प्राइस पे किया है। इसमें एक मार्क आता है जो मैं आपको दिखाता हूँ, वो carl zeiss का logo होता है, जेड का logo होता है, watermark होता है, जो कि आपको ऐसे नहीं दिखेगा या फॉग करने पे भी नहीं आएगा।
देखिए मैंने फॉग किया, बट अगर क्रिजाल होता तो क्रिजाल लिखा आता, बट फॉग करने पर इस पर नहीं आएगा क्योंकि ये watermark है, fogmark नहीं है। तो watermark के लिए वो कैसा logo है मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो logo आप देख रहे हैं, आप यहाँ देखिएगा, ये logo है, ये आपको जेड का लुक देता है, जेड का साइन है ये। ये carl zeiss का authenticity मार्क है, जो आपको carl zeiss के हर लेंस पे ऐसा ही आएगा। यानी कि आपको ये मार्क खोजना है, कहीं ना कहीं आपके लेंस में ये मार्क ज़रूर होगा। इसका मतलब ये प्रूफ करता है ये Zeiss का लेंस है, और ये रैपर प्रूफ करता है कि आपने कौन सा लेंस लिया हुआ है, 1.6 लिया है या 1.56 लिया है, आपका प्रोडक्ट क्या है, प्लेटिनम है या क्या प्रोडक्ट है, वो सब आपको रैपर प्रूफ करता है और आपकी पावर उस पर मेंशन होनी चाहिए दोस्तों। अब इसके बाद बात करते हैं कि कई lenses पे आप देखा होगा इस तरह के आते हैं कार्ड, एम्ब्रोज कार्ड होते हैं, ये ऑलरेडी कंपनी से छपे हुए आते हैं। इन केसेस में अब जैसे ये तो चूंकि थोड़ा हाई एंड लेंस है और प्रिस्क्रिप्शन lenses होते हैं जो कि बनाए जाते हैं स्पेशली, उन पर इस तरह का कार्ड आता है जिस पे आपका नाम भी मेंशन होता है, कस्टमर नेम, यहाँ पर किस ऑप्टिशियन ने आपको दिया है आई प्लस विजन वो मेंशन होता है, आपकी पावर मेंशन होती है और आपने क्या प्रोडक्ट चूज़ किया है, finish single vision 1.6, Dura vision, drive safe, सब कुछ यहाँ पर मेंशन होता है, किस डेट को यह दिया गया है प्लस किस ऑर्डर नंबर के अगेंस्ट है, ये सब कुछ मेंशन होता है। यहाँ पर इस केस में अगर आपको ये नहीं मिलता है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई इशू नहीं है। बट अगर आपको यही इस तरह का मिला, ऐसा मिला या किसी ने हाथ से भर के दिया हुआ है, तो डेफिनेटली आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है। तब जब आपने बहुत हाई एंड lenses को या महंगे lenses को ऑर्डर किया है, वहाँ cheating होने की संभावना ज़्यादा होती है, क्योंकि डिस्काउंट तो आजकल हम सब लोग मांगते हैं और जब डिस्काउंट ज़्यादा मांगते हैं और कहीं प्रॉब्लम लगती है या हमने ज़रूरत से ज़्यादा डिस्काउंट ले लिया, तो शायद कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे साथ cheating होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जो कि हम पता नहीं लगा सकते, वो हम केवल रैपर से पता लगा सकते हैं। जब आप इनके लिए कहेंगे तभी ऑप्टिशियंस आपको ये रैपर प्रोवाइड कराएंगे, यूजुअली ये नहीं दिए जाते। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ, आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो ये हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम आपको उसकी authenticity प्रोवाइड करें, और आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप पूछें कि मुझे कैसे पता लगेगा कि जो प्रोडक्ट मैंने लिया है वही है या कुछ और दिया गया है मुझे। तो जैसा कि मैं आपको बताता हूँ, chashma आपने ले लिया, चश्मे के अंदर मुझे carl zeiss का कपड़ा मिला, मुझे लेंस वैसी कोटिंग के मिले, तो मुझे ज़रूरी है कि मैं उस पर कहीं ना कहीं चेक करूँ कि यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं जो मैंने जेड का logo या Zeiss का logo बताया वो होना चाहिए, जैसे कि इस चश्मे में यहाँ पर मुझे क्लियर दिख रहा है। जब आप उसे किसी भी प्रोडक्ट, किसी भी बैकग्राउंड के अगेंस्ट जब आप इसे टिल्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको एक जेड का logo चमकता हुआ दिखाई देगा। फॉग से नहीं आएगा, वो तब आएगा जब आप उसे टिल्ट करके देखोगे तो कहीं ना कहीं जेड का logo दिखाई देगा। उसके अपार्ट आपको ये कार्ड मिलना चाहिए जिस पे आपका मेंशन हो, ये authenticity या वारंटी कार्ड होता है जिस पे हम हाथ से लिखते हैं। नॉर्मली ये छपा हुआ नहीं आता, केवल हाई एंड lenses में या प्रिस्क्रिप्शन lenses में ही छपा हुआ आता है। हमें क्या चाहिए, जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़, ये रैपर्स, जहाँ पर मैंने आपको दिखाया क्या क्या नोटेड होता है, तो सब कुछ इन्फॉर्मेशन इसके अंदर नोटेड होती है।
आप ट्रस्ट करो फ्रेंड्स, अगर ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखते हैं तो कोई भी आपके साथ चीट नहीं कर पाएगा। आप एक ऑथेंटिक लेंस और जिस लेंस का आपने प्राइस पे किया है वही लेंस पहनेंगे। इस किट के बारे में चूंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही थी तो मैं आपको ये नहीं समझा पाया कि कौन-कौन सी कोटिंग्स होती हैं और कौन-कौन सी कोटिंग हमें कब यूज़फुल है। जैसे कि मैंने आपको बताया carl zeiss में लगभग पाँच तरह की कोटिंग्स आती हैं जो दो हज़ार रुपये से शुरू होकर पाँच हज़ार, छः हज़ार और इससे ज़्यादा भी जाती हैं। बट इनका क्या इंपॉर्टेंस है और हमें क्या काम है जिसके अगेंस्ट हमें ये कोटिंग लेनी चाहिए, यानी कि आप क्या काम करते हो और आपको किस कोटिंग की ज़रूरत है, ये मैं अपनी अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। मैं आपको पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन दूंगा कि दो हज़ार वाली जो कोटिंग है वो कौन से लोग पहन सकते हैं या जो पाँच हज़ार वाली वो कोटिंग है वो कौन-कौन से लोग पहन सकते हैं, वो हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे। तब तक के लिए अपना, अपने चश्मे का और अपनी आइज़ का ध्यान रखिए। प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना मत भूलिए, do subscribe और वीडियोज़ को लाइक करना मत भूलिए, शेयर करिए ताकि आपके परिवार, आपके दोस्तों को ये सब चीज़ों की जानकारी हो सके। बहुत जल्दी मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।